नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस प्रोग्राम में जो हम लेकर आए हैं आप सबके लिए PARIKSHA PE CHARCHA। जैसे कि इस नाम से ही विदित है कि आज हम बात करने वाले हैं हमारे भावी छात्र, हमारे भविष्य, यानी वो छात्र जो इस समय तैयारी कर रहे हैं परीक्षाओं की। तो PARIKSHA PE CHARCHA जो विषय है इस पर तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी भी अपने बहुत सारे मूल मंत्र दे चुके हैं और अपनी पुस्तक में बहुत सारे ऐसे मूल मंत्रों का जिक्र भी किया है जिसका नाम है एग्ज़ाम वॉरियर। तो एग्ज़ाम वॉरियर का अर्थ ही होता है कि किस तरह से आप एक योद्धा बनकर इस परीक्षा की तैयारी करें। इन परीक्षाओं में हमारे जो अभिभावक होते हैं, हमारे जो शिक्षक होते हैं, हमारे जो परामर्शदाता यानी काउंसलर्स जो होते हैं, उनकी एक बहुत बड़ी भूमिका होती है जो कि बच्चों की परीक्षाओं की तैयारी में निभाते हैं। तो आज जो विषय हम लेकर आए हैं इस पर चर्चा करने के लिए हमने अपने पैनलिस्ट्स को आमंत्रित किया है स्टूडियो में। तो आज हमारे साथ जुड़ चुकी हैं हमारी प्रैक्टिसिंग काउंसलर स्वाति चंद्रा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद।
इसके अलावा हमारे साथ हैं विदुषी दीक्षित जी जो कि प्रैक्टिसिंग काउंसलर हैं, ये भी हमारे साथ।
नमस्कार।
और मेरे साथ जो मेरे लेफ्ट में बैठी हुई हैं डॉक्टर रानी झा जी हैं, ये टीजीटी संस्कृत टीचर हैं और काउंसलर भी हैं केवी जनकपुरी स्कूल में।
नमस्कार।
आप तीनों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
धन्यवाद।
और जैसा कि आज का विषय है कि PARIKSHA PE CHARCHA, तो हम यही विषय लेकर आए हैं और इस पर ही चर्चा करेंगे। तो जब एग्ज़ाम जब आते हैं, शुरू होते हैं, तो सबसे पहला जो एक सब्जेक्ट जो आता है कि तनाव यानी स्ट्रेस, वो बच्चों में ना हो के पेरेंट्स में भी हो जाता है। तो किस तरह से इस तनाव से हम मुक्ति पाएं या तनाव है क्या, और परीक्षा में बच्चे जो होते हैं इससे बचना क्यों चाहते हैं?
बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल किया है आपने कि परीक्षा में तनाव होता है और खाली छात्रों को नहीं होता, उनके अभिभावकों को भी होता है, उनके टीचर्स को भी होता है।
जी।
तो ज़रूरी है समझना कि तनाव है क्या। तो हम आम जीवन में अपनी विभिन्न परिस्थितियों का सामना करते हैं, उन सामना करते हुए हम आगे चलते हैं, लेकिन कुछ परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं जो हमारे लिए एक चुनौती प्रस्तुत करती हैं। उस चुनौती को अगर हम अपनी क्षमताओं से अधिक आंकते हैं तो हम परेशान होते हैं। तो ये जो परेशानी वाली स्थिति है, ये ये इसको हम तनाव कहते हैं। अगर ये तनाव हमारा नेगेटिव हो जाता है या नकारात्मक होता है तो हम इसको डिस्ट्रेस कहते हैं। कुछ तनाव हमारे लिए अच्छा भी होता है, जब वो अच्छा तनाव है तो वो सकारात्मक तनाव है। जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी भी कहते हैं कि ये परीक्षा एक उत्सव है, तो अगर हम उत्सव की तरह से लेते हैं इस तनाव को, तो हम उस तनाव में की स्थिति में क्या करेंगे, हम तैयारी करेंगे, उसके लिए हम अपने नोट्स इकट्ठा करेंगे, अपना मेंटल स्टेटस जो है उसको ठीक रखेंगे।
जी।
जब हम पूरी तैयारी के साथ अपने एग्ज़ाम्स का सामना करेंगे तो सक्सेस का चांसेस हमारे बढ़ जाता है।
अब आपका दूसरा सवाल था कि तनाव क्यों होता है, बचना क्यों चाहते हैं बच्चे?
जी।
तो इसके कुछ कारण हैं। उनमें से कुछ कारण हैं कि बच्चा ये सोचता है कि हमने तैयारी की है, अगर उस तैयारी में से कुछ प्रश्न नहीं आए तो मैं क्या करूँगा। हमारे पेरेंट्स की हमसे कुछ अपेक्षाएँ हैं, उन अपेक्षाओं पर हम खरे नहीं उतर पाए तो क्या होगा। एग्ज़ाम्स में हमारे मार्क्स नहीं आए तो हमारा क्या होगा। तो यहाँ पे मैं एक छोटी सी चीज़ और डिस्कस करना चाहती हूँ कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है कि एग्ज़ाम्स जो हैं, they are not your test, they are the test of your current preparation. मतलब आपका टेस्ट नहीं हो रहा है, ये आपकी तैयारी का टेस्ट है। तो उस तैयारी पे जी जान से जुटिए और अपना कंपैरिजन जो है किसी और के साथ मत करिए। आप एग्ज़ाम रूम में देखते हैं कि आपके जो सहपाठी हैं वो बहुत सारी आंसर शीट्स भरते हैं, तो आप उससे देख के टेंशन में ना आए, अपनी तैयारी पे भरोसा रखें और आगे बढ़ें। धन्यवाद।
बिल्कुल सही बताया आपने कि तैयारी सबसे ज़रूरी होती है और जो छात्र होते हैं पूरे साल भर अपनी एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं। अब मैं पूछना चाहती हूँ डॉक्टर रानी झा जी से, क्योंकि वो एक शिक्षिका हैं और बच्चों को पढ़ाती हैं तो एक आत्मविश्वास बच्चों में पैदा करना बहुत ज़रूरी होता है। तो किस तरह से बच्चे स्वयं में आत्मविश्वास पैदा करें और अगर डर है एग्ज़ाम्स का तो उस पर कैसे काबू पाएं?
धन्यवाद मैम इतने अच्छे प्रश्न के लिए। विद्यार्थियों को कहना चाहूँगी कि आत्मविश्वास बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका होता है अपनी तैयारी को अच्छी रखना। जब आपकी तैयारी अच्छी होगी तो आपके अंदर आत्मविश्वास बढ़ेगा। उदाहरण देना चाहूँगी, मान लीजिए आपका जन्मदिन है, तो आप कितने दिनों पहले से उसकी तैयारी कर रहे होते हैं कि सत्रह तारीख को मेरा जन्मदिन है, इन इन गेस्ट को बुलाना है, ये ये चीज़ें मंगानी है। ठीक इसी तरीके से आप मानिए कि परीक्षा भी आपके लिए एक उत्सव है, एक त्यौहार है जिसको आपको मनाना है, तो उसकी तैयारी कीजिए कि मेरे इतने विषय हैं, इनमें से ये विषय तैयार हो चुके हैं और इसकी तैयारी इस तरीके से करनी है। अब इस अच्छी तैयारी को करने में जो आपकी सहायता करेगा वो है सही समय प्रबंधन।
जी।
जब आप समय सही तरीके से प्रबंधित कर पाएंगे, अर्थात कब खेलना है, कब खाना है, कब पढ़ना है, इन चीज़ों को निश्चित कर पाएंगे तो निश्चित तौर पर आपको इसमें सफलता मिलेगी। अब जब एक बार आपने अच्छी तैयारी कर ली, समय प्रबंधित कर लिया, तो अब समय आता है अधिक से अधिक सैम्पल पेपर को सॉल्व करने की और मॉक टेस्ट देने की। आप जितने ज़्यादा सैम्पल पेपर्स को सॉल्व करेंगे, मॉक टेस्ट को देंगे, अपना स्कोर देखेंगे, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। हो सकता है किसी सैम्पल पेपर में या मॉक टेस्ट में आपका स्कोर थोड़ा कम हो, घबराइए नहीं। इसको इस तरीके से नहीं देखिए कि मेरा स्कोर इतना कम है, आप ये देखिए कि अब मुझे बस इतना ही और करना है और इस सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते जाइए। अपने ऊपर कभी भी नकारात्मकता को हावी होने मत दीजिए, क्योंकि जैसे ही नकारात्मकता आपके ऊपर हावी होगी, आपका आत्मविश्वास कम हो जाएगा। अब एक चीज़ और यहाँ पर जोड़ना चाहूँगी कि नकारात्मकता कैसे हावी ना होने दे।
आपने स्कूल के दिनों में पिछले 12 सालों में स्टेज पे कई बार प्रोग्राम देने गए हैं, मॉर्निंग असेंबली में प्रोग्राम किया है, छोटे-छोटे प्राइजेस जीते हैं सीसीए की एक्टिविटीज़ में।
बिल्कुल।
उन चीज़ों को याद कीजिए कि आप ज़रूर अच्छे हैं, काबिल हैं, तभी आप वहाँ तक पहुँचे हैं, आपको तारीफ़ मिली है। और इस सकारात्मकता के साथ आगे बढ़ते रहिए तो निश्चित तौर पर आपके आत्मविश्वास की वृद्धि होगी।
बिल्कुल सही कहा आपने। और आत्मविश्वास की वृद्धि होगी और डर पर काबू पा सकते हैं। लेकिन फिर भी बच्चों में एक एंग्जाइटी होती है, चिंता होती है, तनाव होती है और बात आती है प्रबंधन की। तो प्रबंधन कैसे करें? तनावपूर्ण जो एक वातावरण हो जाता है उसको किस तरीके से प्रभावी तरीके से हम प्रबंधन करें? तो इस विषय पर मैं विदुषी जी से जानना चाहूँगी कि इसके बारे में कुछ बताएँ।
धन्यवाद मैम। आज मैं यहाँ पे कुछ मूल बिंदुओं की तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ, उन सभी बच्चों का ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ जो कि तनाव, चिंता के प्रबंधन में बहुत महत्वपूर्ण है। उसमें सबसे पहले परिवार की भूमिका जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि अगर परिवार में जो वातावरण है वो तनावपूर्ण है, अगर चिंता परि, जो परिवारी जन है वो चिंतित रहते हैं, तो बच्चे में वो स्वाभाविक रूप से चीज़ें आने लगती हैं। तो यहाँ पे परिवार का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। वो खुद भी अपने आप को तनाव रहित रखें और इसके साथ-साथ बच्चे को सपोर्ट करें। आपको बैठ के बच्चे से बात करनी है, परिवारी जन बच्चे से बैठ के बात कर सकते हैं, उसके जो जो भी उसका स्टडी का प्लान है वो डिस्कस कर सकते हैं, जो उसकी तैयारी है परीक्षा के लिए उस पर डिस्कस कर सकते हैं। इससे बच्चे की जो एक तनाव और जो चिंता होती है वो कम होती है। उसके जो दूसरा बिंदु है वो है संतुलित भोजन, वो बहुत आवश्यक है, क्योंकि जब जब कहते हैं कि भोजन से हमें ऊर्जा मिलती है, तो जब अगर हम संतुलित भोजन लेंगे तो वो ऊर्जा जो हमारे अध्ययन के लिए आवश्यक है वो हमें वहाँ पे बच्चों को हम दे पाएंगे। इसका ध्यान परिवार भी रखेगा और बच्चा स्वयं भी इसके लिए प्रेरित होना चाहिए कि हमें संतुलित भोजन लेना है। दूसरा जो एक महत्वपूर्ण है वो है निद्रा, शयन या स्लीप। आजकल जो जब सोशल मीडिया की वजह से या बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जिसकी वजह से जो हमारा स्लीप पैटर्न है उस वो प्रभावित हो रहा है। और जब हम बात करते हैं परीक्षा की तैयारी की, परीक्षा की, तो वहाँ पे सबसे ज़रूरी होता है हमारा एकाग्रत होना, चित्त होना, हमारी ध्यान केंद्रित कर पाना, और उसमें निद्रा का विशेष महत्व है। अगर आपने जितने आवश्यक है उतने निद्रा नहीं ली है तो आपका जो दिमाग है आराम में नहीं होता है या वो रेस्ट में नहीं होता है। और जब आप किसी रेस्ट में अगर आप नहीं हैं तो आप ध्यान केंद्रित नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल।
सो इसलिए बच्चों को ये बहुत ज़रूरी है ध्यान रखें कि उनकी जो निद्रा है वो जो निश्चित समय है, छः से सात घंटे का, वो बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा दूसरा जो विषय है वो है एक्सरसाइज, अपने आप को एक्टिव रखना, कोई ना कोई व्यायाम करना, उसमें वो आप सैर भी कर सकते हैं, आप योगा कर सकते हैं, प्राणायाम कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमारे जो तनाव और चिंता को कम कर। एक छोटी सी क्रिया भी बच्चे जब ज़्यादा तनाव फील करें तो कर सकते हैं।
जी।
उसमें अपना मेरुदंड को सीधा करके, आँखों को बंद करके गहरी सांस लें, इससे और थोड़ा सा स्ट्रेचिंग करें, इससे इन्हीं तुरंत ही उनको थोड़ा आराम मिल सकता है, रिलैक्स हो सकते हैं।
बिल्कुल, बहुत ही अच्छा तरीका बताया आपने। और पेरेंट्स की भूमिका बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, बहुत ज़रूरी भी है। तो माता-पिता घर में बच्चों के साथ कैसा माहौल रखें ताकि उनकी परीक्षाओं के दौरान वो सहायक सिद्ध हो सके? तो मैं जानना चाहती हूँ स्वाति चंद्रा जी से।
जी मैम, आपने बहुत सही कहा है कि माता-पिता का रोल सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है एग्ज़ाम टाइम में, क्योंकि बच्चा जो है एग्ज़ाम टाइम में, क्योंकि वो स्कूल नहीं जा रहा है, तो मैक्सिमम टाइम वो अपना स्कूल की जगह अपने घर पे व्यतीत कर रहा है। तो एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर क्रिएट करना पेरेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो मुझे मालूम है कि एज़ पेरेंट्स आप लोगों को सबको बहुत चिंता होती है कि बच्चा कैसे परफॉर्म करेगा, लेकिन कोशिश ये करिए कि आप अपना जो तनाव है उसको बच्चों पे मत लाइए, क्योंकि बच्चे जो हैं बहुत अच्छे ऑब्जर्वर्स होते हैं, वो बहुत जल्दी समझ जाते हैं। आपके कहने की ज़रूरत नहीं है, वो आपके नॉन वर्बल जेस्चर्स से समझ लेते हैं कि आप तनाव में हैं, और जब आप तनाव में हैं तो वही तनाव वो भी फील करते हैं और उसके हिसाब से उनकी परफॉर्मेंस पे फ़र्क पड़ जाता है। तो पेरेंट्स को सकारात्मक माहौल क्रिएट करने के लिए कोशिश करें कि आप जो हैं एक डिनर टाइम या कोई एक टाइम ऐसा रखें जहाँ पे आप लोग सही सब साथ में मिलके एक टाइम बिताएं, खुशी का माहौल क्रिएट करें, हंसें साथ में। कुछ नहीं है तो थोड़ी देर के लिए वॉक करके आ जाएं। अपने बच्चे को दूसरे से कंपेयर मत करें, क्योंकि हर बच्चा यूनिक है और किसी से कंपेयर नहीं कर सकते आप उसको। प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी कहा है कि कम्पीट विद योरसेल्फ, हमें अपने आप को ही बेहतर करना है। यहाँ पे पेरेंट्स से मैं और एक चीज़ कहना चाहूँगी कि पेरेंट्स जब घर पे हैं बच्चा तो उसके ऊपर पूरा ध्यान रखें, जिससे कि बच्चा जो है अगर उसमें कुछ चेंजेस आ रहे हैं, बिहेवियरल चेंजेस, जैसे बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो रहा है या हर छोटी बात पे चिल्ला रहा है या अपने आप को एकदम उसने अलग थलग कर लिया है या खाने पीने में चेंज है उसके या सो नहीं पा रहा है, तो इन सिम्टम्स को ध्यान में रखें। अगर बच्चे को लगता है परेशानी ज़्यादा है तो उससे खुल के बात करें, अगर सॉल्व हो पाती है तो ठीक है, नहीं तो एक प्रोफेशनल हेल्प ज़रूर लें, इससे हिचकिचाएं नहीं।
बिल्कुल। और अब मैं रानी जी से बात करना चाहती हूँ कि वो ये बताइए कि शिक्षकों की बहुत बड़ी भूमिका होती है एग्ज़ाम्स की तैयारी के लिए, तो वो किस तरह से स्टूडेंट्स को स्ट्रेस फ्री कर सकते हैं, कैसे तैयारी करें वो?
बिल्कुल मैम, अभी थोड़ी देर पहले अभिभावकों की बात हो रही थी, तो अगर मैं ये कहूँ कि शिक्षक जो होते हैं वो छात्रों के दूसरे अभिभावक होते हैं, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी।
बिल्कुल। जी।
तो शिक्षकों का योगदान तो शुरू से लेके अंत तक हमेशा ही बना रहता है। शिक्षकों को सबसे पहला प्रयास तो ये करना चाहिए कि उन्हें अपनी कक्षा के वातावरण को सकारात्मक बनाना चाहिए, ताकि छात्र बड़ी आसानी से खुल पाए और अपनी बातों को कह पाए, कहने में उसे हिचकिचाहट बिल्कुल भी ना हो।
बिल्कुल।
दूसरा तरीका जो वो अपना सकते हैं वो ये हो सकता है कि छात्रों के स्तरानुकूल जाकर के पढ़ाएं। कई बार क्या होता है कि मुझे नॉलेज बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं उस नॉलेज को सही तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर पा रही हूँ। वो मैं कब कर पाऊँगी? जब मेरी क्लास में जो 55 बच्चे हैं मैं उन सभी के स्तर को जानती हूँ और उनके स्तर तक जा कर के फिर उनसे बात करूँगी। तो उस केस में शिक्षा का जो आदान प्रदान होगा, बच्चों को जो सीखने की क्षमता होगी वो और अधिक ज़्यादा बढ़ेगी।
बिल्कुल। बहुत सारी चीज़ें हमने यहाँ पर डिस्कस की, बहुत अच्छी-अच्छी बातें की, लेकिन एक ईटिंग हैबिट्स जैसे होती है ना, अच्छी खाने की आदतें, तो और कौन सी हमारे बच्चों की अच्छी आदतें होनी चाहिए जिन पर हम विचार कर सकते हैं? तो मैं पूछना चाहती हूँ विदुषी मैम से।
ओके मैम, तो जो हम बात कर रहे थे कि एक जो बहुत महत्वपूर्ण आदत है, जो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी का अभियान है, वो यहाँ भी अपना एक भूमिका निभाती है। स्वच्छता जो है वो आ, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे बीमारियाँ दूर रहेंगी। हमारा अगर हम स्वच्छ खाना अगर खाएंगे तो उससे हमें बीमार होने की संभावनाएं कम हो जाएंगी, जो कि परीक्षा के समय में बहुत ज़रूरी है अपने आप को स्वस्थ रखना।
बिल्कुल।
उसके साथ साथ निद्रा लेना और उसके अलावा हमको पूरा रेस्ट लेना भी बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। रानी मैम, आपसे जल्दी से क्विकली पूछना चाहती हूँ कि क्या आप क्या कहेंगे कि अच्छी आदतें क्या होनी चाहिए बच्चों की?
मैम, अगर विद्यार्थियों के संदर्भ में अच्छी आदतों की बात करें तो संतुलित आहार लेना उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आजकल ज़्यादातर विद्यार्थी जो होते हैं वो जंक फूड की तरफ ललायित होते हैं, तो थोड़ा उससे डिस्ट्रैक्ट होकर के संतुलित घर में माँ के हाथों का बना हुआ जो खाना है उसको लीजिए।
बिल्कुल।
वो आपको पोषण भी देता है और ना सिर्फ आपके शरीर को बल्कि आपके दिमाग को भी पोषित करता है। आपको ज़्यादा देर तक बैठ के पढ़ाई करने में ताकत देता है, हिम्मत देता है, ताकि आप उस काम को सही तरीके से पूरा कर पाएँ।
बिल्कुल। स्वाति मैम, आपके विचार भी जानना चाहते हैं।
मैं काफ़ी बातें हो चुकी हैं, तो मैं एंड करना चाहूँगी कि जिस तरीके से हम किसी भी पार्टी में जाने के लिए या कहीं अच्छी जगह जाने के लिए हम तैयार होने के बाद आईना देखते हैं, आईना देख के हमें अपने बारे में समझ में आता है कि कहाँ हमें ज़रा सा इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। तो उसी तरीके से परीक्षा भी हमारे लिए एक आईना है जो हमको दिखाती है कि हमारे प्लस पॉइंट क्या हैं और हमारे नेगेटिव पॉइंट्स क्या हैं जिन पे हम इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो इसको इस तरीके से अगर हम लेके चलेंगे तो नो डाउट सक्सेस हमसे ज़्यादा दूर नहीं रहेगी।
जी।
इसी के साथ में एक छोटी सी बात और जोड़ना चाहूँगी और सभी विद्यार्थियों को ये संदेश देना चाहूँगी कि आप सब सर्वश्रेष्ठ हैं, इसलिए अपनी सर्वश्रेष्ठ प्रस्तुति दीजिए और निश्चित तौर पर जो सर्वश्रेष्ठ परिणाम होगा वही आपके पास स्वयं चलकर आएगा।
हम लोगों ने बात की हेल्दी हैबिट्स की, लेकिन एक हेल्दी एटमॉस्फेयर बनाने के लिए हमें हॉबी को बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। तो स्वाति मैम, हॉबी के बारे में आप क्या कहेंगी?
मैं अपने सभी छात्रों से ये कहना चाहूँगी कि चाहे एग्ज़ाम का टाइम हो या कोई भी और डिफ़िकल्ट टाइम है, अपनी हॉबी ज़रूर रखें। हॉबी के अंदर आप चाहे वो गाना हो सकता है, नृत्य हो सकता है, एक्टिंग हो सकती है, वॉकिंग हो सकती है, गार्डनिंग हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, उसको ज़रूर रखें। वो आपको तनाव से मुक्त रहने में सहायक होगा। इसके साथ ही मैं पेरेंट्स से भी कहूँगी कि एक जादू की झप्पी ज़रूर दें, जिससे आप भी तनाव मुक्त रहेंगे और आपका बच्चा भी तनाव मुक्त रहेगा और परीक्षाओं में अच्छा करने के लिए प्रेरित होगा। धन्यवाद।
बहुत ही अच्छी बात कही स्वाति जी ने कि जादू की झप्पी बहुत ज़रूरी है अभिभावकों के लिए अपने बच्चों के प्रति। तो ये जादू की झप्पी को बरकरार रखना यही मैं चाहती हूँ। और आप सब आज स्टूडियो में आए और अपना कीमती वक्त हमें दिया। PARIKSHA PE CHARCHA हम सबने आज यहाँ पर आपके साथ चर्चा की, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। स्वाति जी का, विदुषी मैम का और डॉक्टर रानी जी का बहुत बहुत धन्यवाद। और श्रोता, आप सभी का भी धन्यवाद देना चाहती हूँ, सभी अभिभावकों को भी, सभी छात्रों को भी जो इस कार्यक्रम से जुड़े रहे जिसका नाम था PARIKSHA PE CHARCHA। जाने से पहले आप सभी से एक बात कहना चाहती हूँ कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी 29 जनवरी को भारत मंडपम से जो PARIKSHA PE CHARCHA जो कार्यक्रम होगा वो वहाँ से लाइव होगा, तो उस प्रोग्राम से भी आप जुड़े रहिएगा। बहुत सारे परीक्षाओं से जुड़े हुए मूल मंत्र देना चाहते हैं हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, तो ज़रूर शामिल होइएगा। आज के लिए मैं बस इतना ही कहना चाहती हूँ कि खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और आने वाले एग्जाम्स की बहुत सारी all the best, good wishes to all of you. मैं सुषमा लेती हूँ विदा, नमस्कार।